आज का जो हमारा टॉपिक है वह है किन्डम की पिस्था तुम लोग को याद होगा कि लास्ट टाइम हमने जो टॉपिक पड़ा था वह था किन्डम मौने ना और उसमें जो अगिनिद्म पड़ेती वह थी यूनिचलूलर एंट टोकेई पड़ेती आज जो टिंडम हम पढ़ रहे हैं इसके ओर्गिनेजम होते हैं यूखेरियोटिस एंड टियूटिस और टियूटिस की बॉड़ी एक सेल की बनी है और साथ में वह यूखेरियोटिक होने का मतलब यह है कि अब उसके पास एक वेल डिफाइंड नुकलियस होगा और नुकलिय साथ मलं तो है इसके अलावा इसके दूसरी पीजिए से होती है कि जालते है्लत मैराम होते हैं या मैराम होते हैं और अञेंड इंहिक कैकलतAR या तो सेल्फ यूजन से या फिर दाइवोर्ट पॉर्लेशन के लिए इसके पास होते हैं सीडिया और लेदेना और अब आती है इसकी सबसे इंपर्टेंट बात इह अब दूसरे और गिस्ट को रिजेंबल करते हैं कि उसलिया होते हैं इसलिए और प्लांट पर रिजेंबल करते हैं इसलिए होगे क्योंकि उनकी सेलगाल बनी होगी कि और साथ में उनका स्टोरिज मेटिल होगा स्टार्च और वो करेंगे फोटो सिंथेनी इसके अलावा कुछ होते हैं एनिमल लाइक प्रोटिस्ट कौन से होंगे जो एनिमल्स को रिजर्बल करेंगे एनिमल्स को रिजर्बल करने का मतलब यह है कि वो उनका हेटेरो टॉपिक मोड ऑफ नूट्रिशन होगा दूसरों के ओपर डिबेंडेंट होगे एनिमल्स करके इट करेंगे यानि कि गोलोगोई करीकी से फोट इंटेक करेंगे और सेल वाल उनकी एपसंट होगी एक होते हैं फंगस लाइफ प्रोटीशंट पंजाई की चाहिए प्रूटिंग बाड़ी बनाएंगे पंजाई की चाहिए स्कोर बनाएंगे पंजाई के जैसा ही सेल पंपोजिशन होगा डेड इंड डिटिंग और गेनिक मैंटर से न्यूटिशन देंगे और इसके अलाबा कुछ और् प्रोटीशन होने की वज़े से यह वाली जो प्रोटीश्टा कींडम है इसकी बाउंडरी इस वेरी डिफाइंड नहीं है इसमें अलग-अलग तरह के और इसमें अब बढ़ते हैं जी तो इसमें अब देखो तुम तुमारी बुक में एक क्रेटेगराइजेशन दिया है य क्राइसोफाइट्स क्राइसोफाइट्स दो होते हैं इंकॉम नाम देखें गोल्डन एल्वी और साच्में पर इक नाम हो दिया जाता है डाय अप्रेट्स इंपोर्डन बात यह होती है कि इनकी सेलवाल बनी होती है एक सबस्टेंस की जाकर उनकी सेलवाल में डेपोजीशन होता है सबस्टेंस का जिसका नाम है सिलिका यानि की सिलिकन दाइब औकसाइड और इस वज़े से वो बहुत ही तफ होते हैं और हार्श होते हैं जिनकी बज़े से इनको रृटन इनकी कहा जाता है जब यह वैu फी जो बोडी है जो कि यह बते जाते हैं एक के ओपर एक deposit होते जाते हैं और एक solid structure बनाते हैं जिसको die-atomation वह इतना टब होता है कि उससे आप क्या कर सकते हैं इतना सक्त होता है कि उससे कुछ भी चीज़ रगडने का काम ले सकते हैं यानि कि एब्रेजिव वाला function ले सकते हैं यह वर्ड इंपोर्डेंट है एब्रेजिव एब्रेजिव यानि कि किसी भी चीज़ को गिसने के काम आ सकते हैं जैसे कि जब हम दिवार पर पेंट करते हैं तो सबसे पहले पुराने पेंट को उताते हैं रेजमाल लगा कि एब्रेजिव function उसको कहते हैं इसमें कुछ और भी और साच में इनकी एक विशेट का बबर होती है कि यह के पास pigments होती है पोटो संथेस करें एक पासलब pigments है और दूसरे का यह होती है plankton कि यह होता है कि वो वाटर बॉड़ी के सर्फेस पर पैसे तरीके से तरीके से नहीं तरीके से इसका मतलब यह है कि जहां water current होता है उसके साथी वो बहते चले जते हैं सर्फेस के ऊपर देते हैं water body की photosynthetic होते हैं तो sun की light trapper के पूर बनाते हैं तो एक important बात यह है कि जो water body होती है वहाँ पर food chain के starting organisms यह होते है starting organisms होने पर क्या मतलब है यह producers होते हैं यहां से food chain aquatic habitat में start होती है class friends में भी आमने पढ़ता है अब हम बढ़ते हैं आगी एक हो सेकंड जो केटिग्री है उसका नाम है डाइनो फ्लेजिलेट्स अब यह दाइनो फ्लेजिलेट्स क्या होते हैं डाइनो फ्लेजिलेट्स ऐसे structure होते हैं इनके पास two phlegyla मोटे लिए यह भी plankton's की तरह यानिके डाइटम्स की तरह plankton होते है plankton का मतलब क्या है कि वह surface पर रहने वाले organisms हैं दो clegela है एक है बाड़ी के लॉंगिटूरीनल और दूसरा है ट्रांसवर्स किसका मतब है वाक्याद़नी या ओर्डिनेसी की बाड़ी है तो ये π्लेजेला को प्रेजेंट होगा ऐसे है लॉंटिटूरीनली और दूसरा प्रेजेंट होगा ट्रांसवर्स यान फैसे है दाइनो फ्लेजलेट्स की दूसरी विशेच्छा इनके पास अलग-अलग तलग पिगमेंट शाया है देखनेंट पिगमेंट और इस और इस और इस पिगमेंट फोतो सिंथेटिक होते हैं यहने कि संग की लाइट को इस ट्रैप कर सकते हैं उसके वज़े से एक्साइट हो सकते हैं दाइनो फ्लेजलेट्स की दूसरी बाद वो तुमारे बुक में दीए कि यह रेट टाइड को पॉस्ट होती है एक और्जिनिस्म से बज़ेश से कहते हैं गॉन्या लक्स आपब यह अलक्स नम का भी अना यह है क्या करता है ते भाए अने है इसका होता है तो पूरी water body में फैल करिये उसको एक red appearance देता है तो जब यह बहुत तेजी से फैल जाते हैं तो उसको नाम दिया जाता है red time दाइनो फ्लैदिलेट्स में और इन्होंने क्या क्या दिया है देखो इनकी cell wall जो बनी होती है वो होती है cellulose cellulose with cell wall अगली कीचर एरो ने दिया है यह toxins release करते हैं और यह toxins effect करते हैं other aquatic life को जैसे की fishes को यह effect करते हैं अब हम बढ़ते हैं अभी category की तरब जिसका नाम है यूगलीनॉइट्स को अगर कुम लोगों ने ध्यान दिया हूँ तो पहली दोनों केटिवी जो की डाइटम्स और डाइनो फ्लैडिरेट्स की वो रिजेंबल कर रही की मोनेडंस को यहीं की बैक्टिरिया लाइक पोटेस्ट्स और अब आते ही यूगलीनॉइट्स जिनको क्यों केते हैं प्लांट लाइक को होते हैं प्लांट की तरह ही इंके साथ सेल्वल थेलूलोस की होती है पोटो सिंथेटिक पिग्मेंट्स होते हैं यह और फोटो सिंथेटिक पिग्मेंट्स कों से होते हैं ख्लोरोपी एटिक जैसे हायर प्लांट्स की काथ होते हैं यह जो यूगलेनोइट्स होती है, इक तरह से डूवल मोर्ड अपना दिखाते है जब light present होती है तो photosynthesis करते हैं जब light absent होती है तो यह heterotrophic mode of light रिखाते हैं यह नि कि यह light के ऊपर dependent ऐसा निया है कि वो fast radius हैं तो कैसे होती है फेटर देटर होती है अब हम बढ़ते हैं आपे, uglinoids में देखो इन्होंने third line में लिखा है they have a protein-rich layer called pellicle which makes their body flexible and have two plezella long and short figure 2.4 पर यहां पर इन्होंने डाइग्राम बना है और इस डाइग्राम में कुछ इस तरह का है यह इसका प्लेजला है और यह वाली जो लेयर होती है इसको हम किसे हैं फेलिकल यह जो cell wall वाला portion है पाल की तरफ उसको हम कहते हैं फेलिकल इसके बाग चाहिए इंट्रेस्टिंगली तो पिगमेंट्स और फ्यूग लिनोट्स आइडेंटिकल यानि कि हायर फाइंट्स वाली होते हैं फिर इससे अगली जो केटेग्री है उसका नाम है स्वालर आइडेंट्स आइडएं प्लाइबोंट जो होते हैं यह होते हैं पंजाई लाइफ प्रोटेस पंजाई टी सरे पूर्टिंग बादी बनाएंगे पूर्टिंग बादी बादी पनाएंगे जाकर कॉर्ण सरे यह हैं, यह है प्रोट रस कमाथ इनल जो रहके भाद्ट बस्क्रिंग बादी haya भाद नहीं कहें इनल के था हैं, यह मैं वाहा नत्यक्ततर आदा, जप्लाट फचला फिर्फिर फेः इसम मद घंडाल फंड म्स कि फंगस को भी कहा जाता है। इसके बाद क्या लिखा है। इसके बाद क्या लिखा है। बोडी मुवस है रांग डिकेंट मिक्स & दीज अंगल्पिंग और्गनिक मैटेरियल यह सेप्रोपिक है। Under suitable conditions, they form an aggregation called plasmodium which may grow and spread over several feet. Plasmodium ऐसे structure को कहते हैं जो कि अभी vegetatively grow हुआ है spores है। During unfavorable conditions, plasmodium differentiates forming fruiting bodies, bearing spores at their tips. Spores possess true walls. True walls का मतलब वो walls होती है, जिनका function क्या है? Protectively. They are extremely resistant and survive for many years. Fungus के spores होते हैं, बहुत ही जादा resistant होते हैं. Can under adverse conditions, spores are dispersed by air currents. Spores are dispersed by air currents. Spores disperse air currents. अब हम बढ़ते हैं आगे. इसके पाद जो अगली category है उसका नाम है protozoals. Protozoals. Protozoals जो है इसके नामकार ही होता है life animals. Proto means life and zones means animals. Animals की तरह होता है? क्योंकि यह photosynthetic नहीं है, नहीं यह saprotropic है. Nutrition अपना ना तो dead organic matter से ले रहे हैं, नहीं यह sunlight को capture घर के अपना food बना रहे हैं. दूसरा organism को engulf और digest घर के अपना food बना रहे हैं. अब देखो इसमें अलग-अलग categories हैं. इनों नहीं नहीं का लिखा है. They live as predators or parasites. दूसरों के उपर dependent हैं, इसलिए parasite यह predator के लाइए. They are believed to be primitive relatives of animals. primitive relative of animals यानी protozoals. Amoeboid का मतलब होता है amoeba-like proteins. यानी कि वह amoeba के जैसे phone. यानी कि इसमें कौन से organism हाएंगे? जो कि fresh water, sea water या moist oil में लेंगे. और food कैसे capture करेंगे? भूप कैसे करेंगे? Pseudoporea expansion. इन organisms की विशेश्चा होती है. Pseudoporea formation. जिसके यानी false feed. जिसके through क्या करते हैं? food को capture करते हैं. और साथ में move करते हैं. इसके बाद क्या लिखा है? some of them such as entamoeba are parasites. एक organism है, जो की human beings में bloody diarrhea cause करता है. जिसका नान है entamoeba systrolatica. यह वाला जो amoeba होता है. यह human beings में क्या है? disease cause करता है. यानी कि यह parasitic है. या फिर हम कह सकते हैं कि parasolelic है. ENT का मतलब होता है. यह पाए जाता है हमारी intestine. अब हम पट्याग लिए category की तरफ जिसका ना है? flagellated protozoans. flagellated हमसलब गो होता है, जिनके पास flagellular presence है. और इसमें कौन से organism माएंगे है? जैसे की trypanosoma. trypanosoma गो organism में जो pause कलता है. sleeping sickness. sleeping sickness. और यह जो trypanosoma नमका phetogen है. यह पेजोजेन है. इसको पहलाने वाले जो fly है उसका नाज होता है. c plus. c c fly. अज बार यह question आ जाता है. अज बार यह question आ जाता है. इसके बार बढ़के हैं आगे ciliated protozoals. जिनके पास cilia present होगा momentary. और यह सबसेल से एक्जाम्पल है peramecium. देखो इन्होंने first line में लिखा है these are aquatic actively moving organisms because of the presence of thousands of cilia. जैसे अगर peramecium का diagram बना है तो वो कुछ इस तरह होगा. साथ में यह बताए कि इनके पूरे surface पर इस तरह से cilia present होते है. यह इसकी shape बिलकुल ऐसी होती है जैसे कि है और यह slipper यानि की चप्पल होती है इस वजे से इस organism को slipper animal fuel भी कहते है slipper animal fuel यह slipper-like organism इसके बाद इसके पासे structure होता है इसको कहते है gullet gullet एक mouse जैसी opening होती है जहांसे water current अंदर आप है और अपने साथ food लेते जाता है और यह organism कैसा है? यह eukaryotic है इसलिए अंदर जाने कर इसके जो अलग-अलग organally यह food को digest करने में help करते है the coordinated movements of rows of cilia causes the water laden with food to be steered into the gullet यह मैंने पता ही दिया अब आती ही last category जिसके आने sporozones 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 का मतलब होता है कि ऐसे protista जो कि spore forming करते है और यह सब के सब parasitic होते है इसका सबसे perfect example है फ्लाजमोटियम फ्लाजमोटियम जो कि human beings में malaria falls करता है दो species में रह सकता है एक तो है mosquito और एक है human beings और इसकी life cycle जो है कि इसमें एक sporozoid नम की stage भी आती है जभी a spore form करता है और humans में enter करता है अब यह तो थे अलग-अलग categories और kingdom protista पांच नमबर का जो question होता है उसमें protista का classification बहुत important है तो भी लोग इस topic को अच्छे से तयार करें कलम करेंगे यानि कि नेक्स्ट वीडियो में जब बनाएंगे तब करेंगे kingdom पंजाए झाल